हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से South Indian Bank की। South Indian Bank जिसने नीचे के लेवल पे एक अच्छा जो है ब्रेकआउट दिया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सेकेंडली, किस टाइप की ट्रेंड लाइन को जो फॉलो कर रहा है, किस लेवल पे लेना चाहिए और क्या इसके टारगेट्स निकल कर आते हैं, क्या रिस्क रिवार्ड रेशियो बनता है, उन सब के ऊपर हम बात करेंगे। तो बात करते हैं सबसे पहले इन ट्रेंड लाइन्स की। आप देखिए इन ट्रेंड लाइन्स को ये फॉलो करता हुआ वीकली चार्ट में लगा रखा है। जैसे आपको पता है कि हम हमेशा वीकली चार्ट पे सबसे पहले देखते हैं मंथली चार्ट्स पे कि लॉन्ग टर्म के सेटअप पे स्टॉक कैसे नजर आ रहा है, और फिर अगर कंसोलिडेशन कर रहा है तो टू आवर्स का चार्ट या वन आवर्स का चार्ट या वन डे के चार्ट के ऊपर भी उसे <clears throat> study किया जाता है। तो आप देखेंगे इस लेवल के ऊपर ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा था और यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस भी फेस कर रहा था। तो मल्टीपल टाइम्स इसके ऊपर सपोर्ट इसने लिया है। आप देख सकते हैं मल्टीपल टाइम इसे सपोर्ट लिया है और ऊपर के लेवल पर जो है रेजिस्टेंस भी फेस किए हैं मल्टीपल टाइम। यहाँ पर जरूर इसने ब्रेकआउट दिया बट ये सस्टेन नहीं हो पाया और अगेन जो है नीचे के लेवल पर ही सपोर्ट लेता हुआ नजर आया। अब जो लोग इसके अंदर ट्रेडिंग कर रहे थे या इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, तो सबसे पहले आप देखिए इस टाइप से ये जो चार्ट पैटर्न है पूरा का पूरा फॉलो हो रहा था। तो ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस और नीचे के लेवल पे जो है सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा था। अगेन आप देखिए ऊपर गया फिर नीचे गया, तो मल्टीपल टाइम ये चीज़ें हुई। जब इस लेवल को, इस ट्रेंड लाइन को, इस सपोर्ट को इसने यहाँ पर ब्रेक किया तो वहाँ पर सबसे पहले हमारा काम बनता है निकल जाना अगर हम ट्रेडिंग कर रहे हैं तो, क्योंकि उसके बाद जो स्टॉक है काफ़ी नीचे जा सकता है। तो आप देखिए दस रुपये से स्टॉक लगभग जो है यहाँ तक पहुँचता हुआ नजर आया, जो कि बनते हैं सात रुपये पैंतालीस पैसे। मतलब अगर सपोर्ट को ब्रेक करते ही स्टॉक बीस पच्चीस परसेंट के आसपास नीचे गया। अब देखिए नीचे के लेवल पर क्या हुआ है, जब ये इसने यहाँ पर जब ब्रेकआउट कर दिया तो उसके बाद जो ये लाइन है और इस लाइन के बीच में ये एक डाउन ट्रेंड के अंदर नीचे ही चलता चला गया और इसको ब्रेक नहीं कर पाया। अब देखिए ऊपर के लेवल पे ये जो लाइन है इस पर भी मल्टीपल टाइम इसने रेजिस्टेंस फेस किए और इसको ब्रेक नहीं कर पाया। आप देखिए यहाँ पर ऊपर आया बट नीचे चला गया, again resistance multiple times. Weekly chart है इसलिए कैंडल इस टाइप की दिखाई दे रही है, अदरवाइज मल्टीपल टाइम्स इस पर रेजिस्टेंस फेस किया। तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पर एक जो है ब्रेकआउट होता हुआ नजर आ रहा है जो इसे थोड़ा सा ऊपर ले जा सकता है। तो कहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है उसको अब हम बात करेंगे डेली चार्ट के अंदर। तो डेली चार्ट के अंदर आप देखिए इस टाइप से ये स्टॉक जो है यहाँ पर ब्रेकआउट जरूर इसने दिया है और एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पर बनता है और ऊपर के जो लेवल है नौ रुपये दस पैसे के आसपास ये जो है रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। आप देखेंगे दोनों ही कैंडल, ये पहली कैंडल नौ रुपये दस पैसे के आसपास रेजिस्टेंस फेस कर रही है, हाई बनाया, और सेकंड कैंडल भी नौ रुपये दस पैसे के आसपास ही वापस हुआ है। तो इस लेवल के ऊपर अब आपको सबसे पहले फोकस करके रखना है, जो कि लेवल बनते हैं लगभग आठ रुपये चालीस पैसे के आसपास के, कि अगर आठ रुपये चालीस पैसे को ब्रेक करता है क्लोजिंग बेस पे तो अगेन स्टॉक जो है इसी चैनल के अंदर जाता हुआ नजर आ सकता है। तो इसके ऊपर आपको नजर रखनी है आठ रुपये चालीस पैसे के आसपास। ऊपर के लेवल पे नौ रुपये दस पैसे को अगर ब्रेक करता है और ऊपर की तरफ निकलता है क्लोजिंग देके तो एक अच्छा मोमेंटम इसका बन सकता है जो इसे दस रुपये बीस पैसे तक भी ले जा सकता है। अब बात करते हैं टू आवर बेस के ऊपर। टू आवर बेस के ऊपर आप देखेंगे कि इस टाइप से जो एक नीचे से मोमेंटम इसका बना और वो सस्टेन भी हुआ, सस्टेन हुआ, बट यहाँ पर आके इसने रेजिस्टेंस फेस करना स्टार्ट किया नौ रुपये दस पैसे के आसपास और उसके बाद से देखिए नीचे ही जा रहा है। बट अगर इस लाइन को ब्रेक करके अगेन नीचे की तरफ जाता है तो आपको आठ रुपये चालीस पैसे का स्टॉप लॉस लगा के रखना है और ऊपर के लेवल पे नौ रुपये दस पैसे को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलता है तो ये स्टॉक जो है ऊपर जाता हुआ भी नजर।